नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ऑल Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों यहाँ पर आपके लिए लेकर आ गए हैं सुपर फास्ट प्रश्न। 2022 में जो जो तैयारी कर रहा है स्टूडेंट है गवर्नमेंट जॉब की, चाहे स्टेट गवर्नमेंट की कर रहे हो, आपके राज्य में जो पेपर होते हैं, या फिर रेलवे एसएससी पीएससी की कर रहे हो, सुपर फास्ट करा दूंगा, वीडियो पता भी नहीं चलेगा, जल्दी जल्दी हो जाएगा। तो प्लीज वीडियो पूरा देखना, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को अभी से लाइक कर लो क्योंकि स्पीड बहुत रहेगी सुपर फास्ट, तो बीच में आपको समय नहीं मिलेगा। पूरा अपना ध्यान केंद्रित करना प्रश्न उत्तर पर, ठीक है। तीस साल से आए हुए क्वेश्चन, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। शुंग वंश की स्थापना की थी तो पुष्यमित्र शुंग ने। सूफी संप्रदाय किस धर्म में विकसित हुआ था? तो मुस्लिम धर्म में विकसित हुआ था। निशात बाग किसके, किसने बनवाया था? तो जहांगीर ने बनवाया था निशात बाग। नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो नाथुला दर्रा स्थित है आपका सिक्किम में। मुद्रास्फीति सबसे अधिक किसके लिए लाभदायी होती है? तो देनदार के लिए। भारत में ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत है तो जल विद्युत ऊर्जा। ओणम उत्सव मनाया जाता है तो ओणम केरल का प्रमुख उत्सव है। My frozen turbulence in Kashmir के लेखक कौन है? तो जगमोहन जी। आगा खां कप किस खेल से संबंधित है? तो आगा खां हॉकी से संबंधित है। अंजू बॉबी जॉर्ज का संबंध किससे है? तो लंबी कूद से है। बिस्मिल्लाह खां का संबंध किससे है? तो ये एक शहनाई वादक है, बहुत फेमस। नोबेल शांति पुरस्कार किस शहर में प्रदान किया जाता है? तो स्टॉकहोम में प्रदान किया जाता है। रेगिस्तानों में मृग तृष्णा उत्पन्न होने का क्या कारण है? तो प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। खासी एक जनजाति है, यह भारत के किस राज्य में अधिकतम पाई जाती है? तो मेघालय में। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का मुख्यालय कहां पर है? तो श्रीहरिकोटा में स्थित है। भारत के किस राज्य में सर्वाधिक समाचार पत्र के कागज का उत्पादन होता है? तो मध्य प्रदेश में होता है। अर्धरात्रि के सूर्य की भूमि है तो कौन सा देश कहलाता है? नॉर्वे को कहा जाता है। अबू बक्र किस वंश का शासक था? तो ये तुगलक वंश का शासक था। तारपीन का तेल किससे प्राप्त होता है? तो ये चीड़ के वृक्ष से प्राप्त होता है तारपीन का तेल। विश्व का सबसे छोटा महासागर कौन सा है? तो आर्कटिक महासागर है। मानव शरीर में कुल कितनी जोड़ी पसलियां होती हैं? तो बारह जोड़ियां पसलियां होती हैं। भारत में आलू अनुसंधान केंद्र कहां पर है? तो शिमला में है आलू अनुसंधान केंद्र। थॉमस कप किस खेल से संबंधित है? तो थॉमस कप आपका संबंधित है बैडमिंटन से। चोल प्रशासन काल में शिक्षा की प्रमुख भाषा कौन सी थी? तो संस्कृत और तमिल भाषा थी। राष्ट्रीय ध्वज को संविधान सभा द्वारा कब अपनाया गया था? तो बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। अल्प जो है अस्पृश्यता उन्मूलन का प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में दिया गया है? तो अनुच्छेद सत्रह में दिया गया है। राज्यसभा का एक सभापति और एक उपसभापति होगा, यह संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो अनुच्छेद उनासी में वर्णित है। आगरा शहर को अपनी राजधानी किसने बनाया था? तो सिकंदर लोधी ने बनाया था। नियाग्रा जलप्रपात किस देश में स्थित है? तो कनाडा में स्थित है। श्वेत, श्वेत तिली, श्वेत लिली किस देश का राष्ट्रीय फूल है? तो सफेद लिली इटली का राष्ट्रीय प्रतीक है। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार सर्वप्रथम किसे दिया गया था? तो देव, देविका रानी जी को। संघ शासित प्रदेशों के प्रशासन का प्रमुख कौन होता है? तो उपराज्यपाल होता है।
राजस्थान के भरतपुर वन्य जीव अभ्यारण्य में कौन सा वन्य जीव प्रमुखतः संरक्षित है? तो बाघ और चीता। हार्मोन क्या होते होता है? तो हार्मोन प्रोटीन होता है। पोलियो बीमारी फैलने का कारण क्या है? तो वायरस या विषाणु। मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम कब लागू हुआ था? तो 1909 ईस्वी में। अठारह ईस्वी के विद्रोह में नेतृत्व करने वाले नायक कौन थे? तो बाबू कुंवर सिंह जी थे। अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो लुसाने में स्थित है। भारत सरकार के अधिनियम 1919 की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता किसकी शुरुआत मानी जाती है? तो द्विशासन की शुरुआत मानी जाती है। सर्वाधिक तंबाकू उत्पादन करने वाला भारत के दो राज्य कौन कौन से हैं? तो आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु। दक्षिण भारत में सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो गोदावरी नदी है। किस खनिज के संदर्भ में भारत विश्व के लगभग एक चौथाई के निक्षेप के लिए जाना जाता है? तो लोह अयस्क में। राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या एक किस किस शहर को जोड़ता है? तो दिल्ली को अमृतसर से जोड़ता है। काकरापारा परियोजना किस नदी से संबंधित है? तो ताप्ती नदी से संबंधित है। चंपारण सत्याग्रह के दौरान महात्मा गांधी के साथ कौन कौन शामिल थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद व अनुग्रह नारायण सिंह शामिल थे। बढ़ती मुद्रास्फीति को स्थायी रूप से रोकने के लिए किसका उपयोग किया जा सकता है? तो मुद्रा आपूर्ति में कमी का उपयोग किया जा सकता है। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के संदर्भ में वर्ष 1930 किस घटना से संबंधित है? तो दांडी मार्च से संबंधित है। वर्ष 1907 के कांग्रेस अधिवेशन में नरमपंथियों और गरमपंथियों के बीच मुख्य विवाद किस पर था? तो स्वराज पर था। भारत में पहला समाचार पत्र किसने शुरू किया? तो जेम्स हिक्की ने, जेम्स ऑगस्ट हिक्की। कौन सा घटक शरीर के ऊतकों की वृद्धि, विकास व सुधार के लिए महत्वपूर्ण है? तो प्रोटीन है। राष्ट्रकूटों को किसके द्वारा उखाड़ फेंका गया था? तो तेलप द्वितीय द्वारा। बीबी का मकबरा किसकी कब्र है? तो ये हमीदा बानो बेगम की कब्र है। किसके शासनकाल में मराठा प्रमुख संभाजी की हत्या कर दी गई थी? तो औरंगज़ेब के शासनकाल में। सम्राट अकबर द्वारा किसको जरी कलम की उपाधि से अलंकृत किया गया था? तो यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक है। सीरी कलम की उपाधि से अब्दुस समद को जो लिखा हुआ है उसको सीरी कलम की उपाधि से और जरी कलम की उपाधि से मोहम्मद हुसैन काश्मीरी को अलंकृत किया गया था। ओपेक का मुख्यालय कहाँ अवस्थित है? तो वियना में ओपेक का मुख्यालय अवस्थित है। प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय विकलांग दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो चार दिसंबर को मनाया जाता है। स्थापना क्रम के अनुसार छत्तीसगढ़ भारत का कौन सा राज्य है? तो छब्बीसवां राज्य है। ईसाई सबसे अधिक भारत में किस राज्य में है? तो केरल राज्य में है क्रिश्चियन। अच्छा, कमेंट करके बताइए आप कि भारत का अट्ठाईसवां राज्य कौन सा बना था? भारत का अट्ठाईसवां राज्य, उनतीसवां राज्य कौन सा बना था? कमेंट करके बताइए। भारत का उनतीसवां राज्य कौन सा बना था? अभी अट्ठाईस राज्य हैं, मैं पूछ रहा हूँ उनतीसवां राज्य कौन बना था। देखते हैं कौन कौन बता पाता है। कुतुब मीनार का निर्माण कार्य किस शासक के द्वारा पूरा किया गया था? तो इल्तुतमिश ने पूरा करवाया था। तेरहवीं शताब्दी में सेना का सर्वोच्च अधिकारी होता था, तो खान सेना का सर्वोच्च अधिकारी होता था। कोयला किस चट्टान में पाया जाता है? तो कायांतरित चट्टान में कोयला पाया जाता है। पुनर्जागरण की अवधि में स्थापत्य कला की नई शैली का प्रथम विकास हुआ था, तो इटली में हुआ था। भारत में वह राज्य जहाँ केवल तीन से चार माह तक शुष्क मौसम रहता है, तो केरल में।
वेदों में संपूर्ण सच्चाई निहित है, यह व्याख्या की गई थी तो स्वामी दयानंद द्वारा की गई थी। Netaji Subhash Chandra Bose institute of sports कहाँ है? तो ये कलकत्ता में है। बाल्टिक समुद्र को समुद्री, उत्तरी समुद्र से मिलाने वाली नहर कौन सी है? तो कील नहर है। सोम पेंस कहाँ के आदिवासी हैं? तो सोम पेंस लक्षद्वीप के आदिवासी है। पुष्टि मार्ग के दर्शक दर्शन की स्थापना किसने की थी? तो वल्लभाचार्य जी द्वारा की गई थी। पंजाब के हिंदू शासी राजवंश को किसने स्थापित किया था? तो महिपाल ने स्थापित किया था। दिल्ली की सल्तनत को मुख्य बाहरी खतरा था तो हूणों से मुख्य बाहरी खतरा था। मगध में शाही मौर्य के ठीक बाद उत्तराधिकारी कौन थे? तो शुंग थे। महावीर एवं बुद्ध दोनों ने किसके शासनकाल में उपदेश दिया था? तो बिंबिसार के शासनकाल में। सारनाथ में बुद्ध का प्रथम प्रवचन क्या कहलाता है? धर्म चक्र प्रवर्तन कहलाता है। हिंदू विधि पर एक पुस्तक मिता मिताक्षरा किसने लिखी? तो ये विज्ञानेश्वर जी ने लिखी थी। बंगाल का प्राचीन नाम क्या था? तो गौड़ बंगाल का प्राचीन नाम था। एस्टी एस्टिगमेटिज्म एक बीमारी है तो एस्टिगमेटिज्म बीमारी है आँखों से संबंधित। मेलाकोनाइट किस धातु का अयस्क है? तो ये तांबे का अयस्क है, मेलाकोलाइट। विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव सर्वप्रथम अवलोकित किया गया था तो फैराडे द्वारा। न्यूरॉन किसकी इकाई है? तो तंत्रिका ऊतक की इकाई है। ब्लैक होल सिद्धांत की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो एस चंद्रशेखर जी द्वारा। रेडियोधर्मी तत्व किसका भारत में विशाल भंडार पाया जाता है? तो प्लूटोनियम रेडियोधर्मी तत्व है जिसका भारत में विशाल भंडार पाया जाता है। हमारे भोजन में संरक्षात्मक खाद्य पदार्थ क्या है? तो विटामिन एवं खनिज। मानव आंख के रेटिना पर बना प्रतिबिंब कैसा होता है? तो वास्तविक एवं उल्टा होता है। मिट्टी में खारापन एवं क्षारिता की समस्या का समाधान क्या है? तो वृक्षारोपण। प्राकृतिक मोम और लाख किस रूप में प्राप्त किए जाते हैं? तो कीटों के स्राव से। चीन की करेंसी या मुद्रा क्या कहलाती है? तो युआन कहलाती है। अहमदाबाद हवाई अड्डे का नामांकन किस प्रसिद्ध राष्ट्रीय नेता के नाम पर किया गया है? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल के नाम पर। Making of the Mahatma film के निर्देशक कौन है? तो श्याम बेनेगल। हर वर्ष एक दिसंबर को किस रूप में मनाया जाता है? तो विश्व एड्स दिवस के रूप में। ओपन स्काई पॉलिसी से क्या आशा है? तो निजी और सार्वजनिक विमान सेवा दोनों का कार्या कार्यान्वयन। यदि आप थियारस का उल्लेख कर रहे हैं तो आपका आशय क्या होगा? तो शब्द ज्ञान से संबंधित पुस्तक। स्वराज पार्टी स्थापित करने वाले नेता थे तो चित्तरंजन दास और मोतीलाल नेहरू जी। दिल्ली के प्रथम सुल्तान जिन्होंने दक्षिण भारत को पराजित करने का प्रयास किया वह कौन थे? तो अलाउद्दीन खिलजी। संत कबीर के गुरु कौन थे? तो रामानंद थे। महाबलीपुरम जो एक मुख्य नगर है वह कला की किन व्यक्तियों की रुचि को दर्शाता है? तो पल्लवों की रुचि को दर्शाता है। सुप्रसिद्ध संगीतज्ञ जो है तानसेन एवं बैजू बावरा किसके शासनकाल में सुविख्यात थे? तो ये अकबर के शासनकाल में सुविख्यात थे। भगवान महावीर की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? तो पावापुरी में हुई थी। डेक्कन पठार में, डेक्कन पठार के उत्तर पूर्व में कौन सा पठार है? तो छोटा नागपुर का पठार है।
चीनी का प्रमुख उत्पादक देश कौन है? तो भारत चीनी का प्रमुख उत्पादक देश है, लेकिन दूसरे नंबर पर है। पहले नंबर पर आपका ब्राजील है, याद रखना। बोस्निया हर्जेगोविना किसके भाग थे? तो ये जो युगोस्ला युगोस्लाविया के भाग थे। रानीगंज कोयला खान कहां पर स्थित है? तो ये पश्चिम बंगाल में स्थित है। सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा कब आता है? तो सूर्य ग्रहण के समय आता है। किस भाषा का ज्यादा प्रयोग बौद्धवाद के प्रचार के लिए होता है? तो पाली पा, पाली भाषा का सबसे ज्यादा प्रयोग हुआ है। विज्ञान की भाषा का जो जीव और वातावरण के बीच संबंध को बताती है वह कौन सी है? तो पारिस्थितिकी है। प्रकाश संश्लेषण में किसका ऑक्सीकरण होता है? तो जल का ऑक्सीकरण होता है। भविष्य का ईंधन कौन सा है? तो हाइड्रोजन भविष्य का ईंधन कहलाता है। जेनेटिक इंजीनियरिंग तकनीक से पहले किसे बनाया गया था? तो ट्रांसजेनिक बैक्टीरिया को बनाया गया था। उद्योगों में प्रयुक्त रसायनों का प्रचुर स्रोत है तो पीट उद्योगों में प्रयुक्त रसायनों का प्रचुर स्रोत है। मनुष्य जब सांस लेता है तो औसतन कितना शोर होता है? तो 35 डेसिबल होता है। तालाब को कहा जा सकता है? तो एक कृत्रिम इकोसिस्टम कहा जा सकता है। सियाचिन ग्लेशियर जो है अवस्थित है तो सियाचिन ग्लेशियर आपका कश्मीर में अवस्थित है। किस राज्य में कॉफी का उत्पादक सबसे ज्यादा होता है? तो कर्नाटक राज्य में कॉफी सबसे ज्यादा होती है। चिश्ती संप्रदाय की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो मोइनुद्दीन चिश्ती द्वारा की गई थी। किस गुरु के द्वारा खालसा पंथ की स्थापना की गई थी? तो गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पंथ की स्थापना की थी। किस भाषा को दिल्ली सल्तनत काल का काल में राजकीय संरक्षण दिया गया था? तो फारसी भाषा को दिया गया था। बहमनी राज्य के अंतिम शासक का नाम क्या था? तो कलीमुल्लाह था। बंगाल में पाल राजवंश के शासन का संपादक कौन था? तो गोपाल जी थे। किस वर्ष यूरो नामक नई मुद्रा शुरू की गई थी? तो 1999 में। स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? तो सी राजगोपालाचारी जी थे। राष्ट्रमंडल ने अपनी स्थापना के 50 वर्ष पूरे कर दिए तो नवंबर 1999 में पूरे कर दिए। खजुराहो मंदिर कितने वर्ष पुराने हैं? तो 1000 साल पुराने करीब करीब। 20वीं शताब्दी का अंतिम महाकुंभ कहाँ आयोजित की हुआ था? तो हरिद्वार में हुआ था, 20वीं शताब्दी का लास्ट वाला। सेबी अध्यक्ष का कार्यकाल बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? तो छह साल कर दिया गया है। प्रसिद्ध शतरंज खिलाड़ी गाटा कामास की किस राष्ट्र के हैं? तो ये यूएसए के हैं। हमारे राष्ट्रीय ध्वज के मध्य बने धर्म चक्र का रंग क्या है? तो गहरा नीला है। कमेंट करके बताइए कितनी तीलियां हैं चक्र में, धर्म चक्र में कितनी तीलियां हैं राष्ट्रीय ध्वज के में जो बना हुआ है। कबड्डी टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो सात खिलाड़ी होते हैं। टाइफाइड रोग में शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो आहार नाल प्रभावित होता है। सलाल परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो ये चेनाब नदी पर स्थित है। ट्रांस साइबेरियन रेलवे किस न, किस देश में है? तो रूस में है। रूस द्वारा किस प्रकार की अर्थव्यवस्था अपनाई गई है? तो कम्युनिस्ट या साम्यवादी अर्थव्यवस्था। लियो टॉलस्टॉय किस देश के थे? तो ये रूस के थे। पृथ्वी के कक्ष में कौन सा सबसे पहला कृत्रिम उपग्रह छोड़ा गया था? तो स्पुतनिक प्रथम छोड़ा गया था। सीएनजी का अर्थ क्या है? तो कंप्रेस्ड नेचुरल गैस है। भारत ने अपना प्रथम भूमिगत नाभिकीय विस्फोटक कहां किया था? तो ये किया था पोखरण में। उच्च रक्तचाप का प्रमुख कारण क्या है? तो मानसिक तनाव। हिंद महासागर में कौन सा सबसे बड़ा द्वीप या टापू है? तो मेडागास्कर है।
अन्नाच्छादन की प्रक्रिया किन क्षेत्रों में हो, अधिक होती है? तो ये जहां दैनिक तापमान की रेंज अधिक होती है वहां पर अधिक होगी। पंचवर्षीय योजनाओं का अनुमोदन किसके द्वारा किया जाता है? तो राष्ट्रीय विकास परिषद द्वारा किया जाता है। सुप्रसिद्ध मयूर सिंहासन किसके समय में बनवाया गया था? तो शाहजहां के समय में बनवाया गया था। पृथ्वीराज चौहान की राजधानी कहाँ थी? तो अजमेर में थी। कौन सा देश प्रथम विश्व युद्ध समाप्त होने के पहले ही युद्ध से हट गया था? तो रूस। मेगा मेगास्थनीज किसके शासनकाल में भारत आया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में। डूरंड लाइन किन दो देशों को अलग करती है? तो पाकिस्तान और अफगानिस्तान को। ईरानी ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो क्रिकेट से है। प्रसिद्ध भारतीय cricket Sunil Gavaskar test cricket में कितने शतक बनाए हैं? इन्होंने चौंतीस शतक बनाए हैं। किस किस खेल में गेम पॉइंट से गैस और गेमों से सेट बनते हैं? तो टेनिस में बनते हैं। स्वेत लिंग कप का संबंध किस खेल से? तो स्वेत लिंग संबंधित है आपका टेबल टेनिस से। भारत के दार्शनिक राष्ट्रपति कौन थे? तो डॉक्टर एस राधाकृष्णन जी। पाकिस्तान के आध्यात्मिक पिता किसको कहा जाता है? तो मोहम्मद इकबाल को कहा जाता है। टू बी और नॉट टू बी पुस्तक किसने लिखी है? तो जया बच्चन ने लिखी है। प्रसिद्ध उपन्यास पिंजर किसके द्वारा लिखा गया है? तो अमृता प्रीतम के द्वारा। विश्व का सबसे बड़ा रबड़ उत्पादक देश कौन सा है? तो मलेशिया है। भारत के किस राज्य में कॉफी और चाय दोनों मुख्य फसलें हैं? तो ये कर्नाटक की मुख्य फसलें हैं। द्वितीय विश्व युद्ध का आरंभ कब हुआ था? तो उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में हुआ था। बंगाल में स्थायी बंदोबस्त किसके शासनकाल में लागू किया गया था? लॉर्ड कॉर्नवालिस के शासनकाल में। बारदौली सत्याग्रह 1928 के नेता कौन थे? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी थे। भारत में <clears throat> सोने की खानें कहाँ है? तो कोलार में। कमेंट करके बताइए भारत में हीरे की खान किस प्रदेश में पाई जाती है? हीरा कहाँ पाया जाता है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। राजस्थान का हृदय किसे कहा जाता है? तो अजमेर को कहा जाता है। हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो नाभिकीय विखंडन पर कार्य करता है। ब्रायन लारा किस देश के खिलाड़ी हैं? तो ये वेस्ट इंडीज के क्रिकेट के खिलाड़ी हैं। सोमनाथ का मंदिर कहाँ स्थित है? तो डूंगरपुर में स्थित है सोमनाथ का मंदिर। <clears throat> किस राज्य में सोमनाथ का मंदिर? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। किस राजवंश ने महाबलीपुरम को विकसित किया? तो पल्लवों ने। अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा कहां से होकर गुजरती है? तो 180 डिग्री देशांतर लंदन से। सर्वप्रथम कपास पैदा करने का श्रेय किसे जाता है? तो सिंधु वासियों को जाता है। भारत में सबसे महत्वपूर्ण लघु लघु स्तर उद्योग कौन सा है? तो हस्त हथकरघा उद्योग है। मेसोपोटामिया का आधुनिक नाम क्या है? तो इराक है। बाबर का प्रसिद्ध तोपची कौन था? तो उस्ताद अली और मुस्तफा। वातापी के चालुक्य वंश की स्थापना किसने की? तो जयसिंह ने की। जल का अधिकतम घनत्व किस ताप पर होता है? तो चार डिग्री सेल्सियस पर। किस माध्यम में ध्वनि का वेग सर्वाधिक होता है? तो ठोस धातु में। गवर्नर गवर्नर द्वारा जारी किया गया अध्यादेश किसके द्वारा मंजूर किया जाता है? तो ये विधानमंडल द्वारा मंजूर किया जाता है। लिंगायत संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो वासव थे।
चाणक्य ने कौन सी प्रसिद्ध ग्रंथ की रचना की थी? अर्थशास्त्र की रचना की थी। भारत में पंचायती राज सबसे पहले कहां शुरू किया गया था? तो राजस्थान में शुरू किया गया था। अभ्युदय समाचार पत्र से संबंधित कौन थे? तो मदन मोहन मालवीय जी थे। प्रसिद्ध खजुराहो की गुफाएं कहां पर है? तो मध्य प्रदेश में है। पुरी स्थित प्रसिद्ध भगवान जगन्नाथ का मंदिर किस वंश के शासक ने बनवाया था? तो वर्मन वंश के शासक ने बनवाया था। प्राचीनतम स्मृति किसे कहा जाता है? तो मनुस्मृति को प्राचीनतम स्मृति कहा जाता है। अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए विदेशों में किसको भेजा था? तो संघमित्रा को भेजा था। मेगस्थनीज किसके दरबार में था? तो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में था। बुद्ध का समकालिक दार्शनिक कौन था? तो कन्फ्यूशियस बुद्ध का समकालिक दार्शनिक <clears throat> जो है था। लंदन किस नदी के किनारे है? तो टेम्स नदी के किनारे लंदन बसा हुआ है। लंदन टर्की की राजधानी क्या है? तो अंकारा टर्की की राजधानी है। किस देश का झंडा दोहरे त्रिभुज के रूप में है? तो नेपाल का झंडा दोहरे त्रिभुज के रूप में है। भारत की पहली महिला एयर मार्शल कौन है? तो पी बंदोपाध्याय। हिमाचल हिमालय पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन थी? तो जिंको ताबई। कमेंट करके बताइए जुंको ताबई जी किस देश से संबंधित हैं? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, देखते हैं किस किस को पता है। पोंगल त्योहार कब मनाया जाता है? तो जनवरी में मनता है पोंगल त्योहार। भारत का प्रथम उपग्रह आर्यभट्ट किस सन में छोड़ा गया था? तो 1975 ईस्वी में छोड़ा गया था। महात्मा गांधी को अर्धनग्न फकीर किसने कहा था? तो विंस्टन चर्चिल जी ने कहा था। मानव शरीर में ऊर्जा की उत्पत्ति होती है तो ऊतकों में ऑक्सीजन पहुंचकर ऊर्जा की उत्पत्ति होती है। किसी भी संस्थान के पर्यावरण कारकों का नियंत्रण होता है तो जलवायु द्वारा होता है। किसी कंपनी के ऋण पत्र धारक उसके क्या कहलाते हैं? तो लेनदार कहलाते हैं। सूक्ष्मतम जीवित कोशिका है तो माइकोप्लाज्मा है। दिल्ली सल्तनत में, में कितने राजवंशों द्वारा शासन किया गया? तो पांच राजवंशों द्वारा शासन किया गया। इन्वायरमेंट जूरिस्प्रूडेंस पुस्तक के लेखक कौन है? तो मेनका गांधी जी इस पुस्तक के लेखक हैं। ज्ञानपीठ पुरस्कार का आरंभ किसने किया? तो के के बिरला फाउंडेशन ने किया। गांधीवादी अर्थव्यवस्था किस सिद्धांत पर आधारित है? तो ग्रामीण सहकारिता पर आधारित है। श्रम का बंटवारा नियंत्रित होता है तो श्रमिकों की संख्या से निर्धारित होता है। प्रसिद्ध वृंदावन गार्डन स्थित है तो ये मैसूर में स्थित है। वाटर पोलो के एक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो वाटर पोलो के एक पक्ष में सात खिलाड़ी होते हैं। आर्थिक समस्याएं मुख्यतः किसके कारण उत्पन्न होती हैं? तो अत्यधिक जनसंख्या के कारण उत्पन्न होती है। राउरकेला स्टील प्लांट अपने लिए आवश्यक पानी किससे लेता है? तो हीराकुंड बांध से लेता है। पोंग बांध किस नदी पर बना है? तो व्यास नदी पर बना है। केंद्र शासित प्रदेश का दैनिक प्रशासन कौन देखता है? तो लेफ्टिनेंट गवर्नर देखते हैं। अकबर ने किस राज्य पर विजय के उपलक्ष्य में बुलंद दरवाजा बनवाया था? तो गुजरात विजय पर। कश्मीर का अकबर किसे कहा जाता है? तो जैनुल आबिदीन को कश्मीर का अकबर कहा जाता है। कौन सा जलडमरू मध्य अफ्रीका से यूरोप को बांटता है? तो जिब्राल्टर।
भारत के किसी राज्य में सर्वाधिक समय तक मुख्यमंत्री कौन रहे? तो ज्योति बसु। रेलवे में सबसे ज़्यादा आय किसके मा, माध्यम से प्राप्त हुई है? तो माल भाड़ा के माध्यम से प्राप्त होती है सबसे ज़्यादा आय। सीमा सड़क संगठन बीआरओ किसके अंतर्गत है? तो डिफेंस के अंतर्गत है। हड़प्पा सभ्यता में ऊँट की हड्डी कहाँ मिली है? तो कालीबंगा में मिली है। जिप्सम से क्या तैयार किया जाता है? तो सीमेंट तैयार किया जाता है। एक संतृप्त विलयन विशिष्ट तापमान पर कैसा होता है? तो रंगहीन होता है। उत्तरी ध्रुव पर भारतीय तिरंगा फहराने वाली पहली महिला कौन थी? तो प्रीति सेन गुप्ता जी। एग मार्क क्या है? तो ये घी, तेल आदि उत्पादों पर शुद्धता की पहचान है। अमोनिया गैस तैयार करने के लिए कौन सा गैस प्रयुक्त होता है? तो नाइट्रोजन और हाइड्रोजन। राष्ट्रीय राजमार्ग की व्यवस्था की ज़िम्मेदारी है तो केंद्र सरकार की। सामान्य रूप से खाद्य योग्य कवक मशरूम कह, किसे कहते हैं? तो एगेरिकस को कहा, कहा जाता है। वह किरण जो पृथ्वी की बाहरी ओर से उत्पन्न हुई दिखाई पड़ती है तो ये कॉस्मिक रेखाएँ कॉस्मिक किरण कहलाती हैं। भारत के उपराष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित संदेह और विवाद का निर्णय कौन करता है? तो भारत का सर्वोच्च न्यायालय। राष्ट्रमंडल में किस एशियाई देश की आय सबसे अधिक है? तो भारत की आय सबसे अधिक है। विषाणु में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? तो लाइकोप्रोटीन पाया जाता है। आयनिक ठोस की चालकता होती है तो तीव्र। डाउन सिंड्रोम से पीड़ित व्यक्ति में कितने गुणसूत्र होते हैं? तो सैंतालीस गुणसूत्र होते हैं। रेल मंत्रालय के प्रशासनिक नियंत्रण कुल कितने सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम पर है? तो दस पर है। My country my country my life पुस्तक के लेखक कौन है? तो लाल कृष्ण आडवाणी जी हैं। यामिनी कृष्णमूर्ति किस नृत्य के लिए विख्यात है? तो भरतनाट्यम के लिए विख्यात है। प्रकाश का वेग सबसे पहले किसने मापा था? तो रोमर ने मापा था। जोनल रेलवे हेडक्वार्टर ऑफ़िस में रेलवे मास्टर के विभाग का मुखिया कौन कहलाता है? तो मुख्य प्रचालन प्रबंधक सब मुखिया होता है उस विभाग का। अल्टरनेटिंग करंट से डायरेक्ट करंट में परिवर्तित करने वाले डिवाइस को क्या कहा जाता है? तो रेक्टिफायर कहा जाता है। ऐसा मान्य है कि भारत में सबसे पहले नीग्रो आए, वर्तमान में वे मुख्यतः कहाँ पाए जाते हैं? तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में पाए जाते हैं। टेस्ट ट्यूब बेबी का अर्थ क्या है? तो ट्यूब में निषेचित होना। टोची, गिलगिट और हुजा किसकी सहायक नदियाँ हैं? तो टोची, गिलगिट और हुजा ये सिंधु नदी की सहायक नदियाँ हैं। सत्याग्रह सभा द्वारा अधिनियमित के विरुद्ध आंदोलन किसने गठित किया था? तो ये महात्मा गांधी जी ने गठित किया था। फेरिक ऑक्साइड में लोहे की संयुक्तता कितनी होती है? तो प्लस थ्री होती है। बैटरी का धन ध्रुव होता है तो एनोड होता है। भारत के किस क्षेत्र में चूड़ी उद्योग स्थापित किया गया है? तो फिरोजाबाद में। इंटेल नाम है तो कंप्यूटर की एक कंपनी का नाम है इंटेल। स्कर्बिक एसिड सबसे अधिक किसमें पाया जाता है? तो आंवला में पाया जाता है। ऊतक या टिश्यू है तो समान कोशिका का समूह है ऊतक या टिश्यू। एड्स फैलता है तो वायरस युक्त रक्त लेने से। ऋग्वैदिक देवता जो ऋतु तथा जो है सदृश्यात्मक आदेश का समर्थक माना जाता है, कौन थे? तो इंद्र थे। मुगल महारानी जिसका नाम सभी मुगल फरमानों तथा सिक्कों पर लिखा जाता था, तो मुमताज़ महल थी वो।
संविधान सभा के सदस्यों ने भारत के संविधान का प्रारूप तैयार किया वे थे तो विभिन्न प्रदेशों के विधानसभाओं से चयनित। डेडिकेटेड फ्राइट कॉरिडोर प्रोजेक्ट के निर्माण के लिए नियोजित कॉरिडोरों की संख्या कितनी है? तो दो है। तकनीकी रूप से छुपी बेरोजगारी परिभाषित है ऐसी स्थिति जिनमें जिनमें श्रम का सीमांत उत्पादकता शून्य होती है उसमें। ध्वनि सुनाई पड़ने पर हम इसके स्रोत का अनुमान लगा सकते हैं तो ध्वनि की तीव्रता का अनुमान लगा सकते हैं। मृतकों का टीला के नाम से किसे जाना जाता है? <clears throat> तो मोहनजोदाड़ो को। चंद्रगुप्त मौर्य ने अंतिम समय में किस धर्म की दीक्षा ली? तो जैन धर्म की दीक्षा ली थी। सबसे अधिक अनुसूचित जनजातियों की संख्या भारत में किस राज्य में है? तो मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा अनुसूचित जनजातियाँ। भो, भोजन का पाचन मुख्यतः किस अंग से शुरू होता है? तो मुख से शुरू हो जाता है। मानव शरीर में सबसे अधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? तो ऑक्सीजन पाया जाता है। समाचार पत्रों के लिए समाचार कौन जुटाता है? तो संवाददाता। किस राजपूत राजा ने मोहम्मद गौरी को पहली बार हराया था? तो पृथ्वीराज तृतीय ने। बुल एंड बियर किस क्षेत्र से संबंधित है? तो स्टॉक मार्केट से। भारतीय पेट्रोलियम संस्थान कहाँ पर है? तो देहरादून में है। भारत की मिट्टियों में आमतौर पर किसकी कमी होती है? तो जैव पदार्थों की कमी होती है। कानूनी समानता में यह निहित होता है कि कानून के सामने प्रत्येक व्यक्ति समान है। केशिका क्रिया किसका परिणाम है? तो पृष्ठ तनाव का परिणाम है। पांड्य शासकों की राजधानी कहाँ थी? तो मदुरै थी। मैसिडोनिया के सिकंदर महान ने भारत पर किस वर्ष आक्रमण किया? तो 326 ईसा पूर्व में आक्रमण किया। कैलीग्राफी किसे कहते हैं? तो सुलेखन को कैलीग्राफी कहा जाता है। भारत में आर्य सर्वप्रथम कहाँ आकर बसे थे? तो सिंधु घाटी में बसे थे। शेरशाह सूरी की महानता का क्या कारण था? तो प्रशासनिक सुधार। किस युद्ध ने भारत में मुगल साम्राज्य की नींव रखी? तो पानी, पानीपत का प्रथम युद्ध। उप निरीक्षक पुलिस किसका अंग होता है? तो ये कार्यपालिका का अंग होता है। किस व्यक्ति ने संपत्ति के श्रम सिद्धांत के पक्ष में समर्थन किया था? तो जे एस मिल ने। वित्त आयोग क्या है? तो पंचवार्षिक निकाय है। भारत का संविधान देश को किस रूप में वर्णित करता है? तो राज्यों का संघ। भारतीय संविधान में राज्य की शक्तियाँ एवं कार्य किस प्रकार विभाजित किए गए हैं? तो तीन सूचियों में विभाजित किए गए हैं। भारत के राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय के कितने सदस्यों को मनोनीत किया जा सकता था? तो दो। संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन का सभापतित्व कौन करता है? तो लोकसभा के अध्यक्ष। संविधान की संकल्पना का उद्भव सबसे पहले कहाँ हुआ था? तो इंग्लैंड में हुआ था। हैली धूमकेतु पुनः दिखाई पड़ेगा तो वर्ष दो हज़ार बासठ में। इंसुलिन किसके उपापचय को नियंत्रित करता है? तो शर्कराओं के उपापचय को। एमनेस्टी इंटरनेशनल क्या है? तो एक मानव अधिकार समूह है ये। एक स्वच्छ जल वाले तालाब की गहराई असली गहराई की अपेक्षा कम दिखाई पड़ती है, इसका कारण क्या है? तो अपवर्तन है। आईएसटी एवं जीएमटी के बीच समयों का अंतराल कितना होता है? तो साढ़े पाँच घंटे का है समय अंतराल।
संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस कब मनाया जाता है? तो 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस मनाया जाता है। गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण कब हुआ था? तो 1911 ईस्वी में हुआ था। प्रशांति सागर अवस्थित है तो ये चंद्रमा पर अवस्थित है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 356 प्रदान करता है तो किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू करना। राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? तो भारत का राष्ट्रपति होता है, उपराष्ट्रपति होता है राज्यसभा का, भारत का उपराष्ट्रपति। अभी भारत के उपराष्ट्रपति कौन है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ। चलचित्र या मूवी बनाने वाला प्रथम भारतीय कौन था? तो धुंध जो है धुंधराज गोविंद फाल्के जी। विषुव प्रशांत मंडल एक क्षेत्र है तो ये निम्न दाब का आपका एक क्षेत्र है। अलबरूनी किस शासनकाल में एक इतिहासकार था? तो मोहम्मद गजनी के शासनकाल में था। चतुर्थ बौद्ध सम्मेलन किसके शासनकाल में हुआ था? तो कनिष्क के शासनकाल में। तिरुपति मंदिर कहाँ अवस्थित है? तो आंध्र प्रदेश में अवस्थित है। सौर सेल परिवर्तित करता है तो सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। ऑस्टियोलॉजी में किसका अध्ययन होता है? तो अस्थियों का अध्ययन होता है। चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय ने किसे हराया था? तो हर्षवर्धन को हराया था। अंतरराष्ट्रीय दिनांक रेखा गुजरती है तो 180 डिग्री देशांतर से होकर गुजरती है। पोर्ट ब्लेयर अवस्थित है तो दक्षिणी अंडमान में अवस्थित है। विजयनगर साम्राज्य के पूर्ण उत्थान काल में विजयनगर की यात्रा करने वाला इतालवी पर्यटक कौन था? तो निकोलो कॉन्टी। कीट एवं शाल किस जंगल के प्रधान वृक्ष होते हैं? तो कीट नहीं, टीक। टीक मतलब होता है आपका, समझ लीजिए सागौन की लकड़ी सुने होगा आपने, जो मध्य प्रदेश में ज्यादा पाई जाती है। तो टीक एवं शाल ये जो है उष्ण कटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन कहलाते हैं। किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन का तात्पर्य क्या है कि वह राज्य शासित होता है राज्य के राज्यपाल के द्वारा चलता है, वो सीएम नहीं होता वहां पर। सन 1919 में रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा नाइटहुड की उपाधि को लौटा दिया गया था, तो जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में लौटा दिया गया था। आंख के दृष्टिपटल पर बनने वाला प्रतिबिंब है तो वास्तविक उल्टा। नीचे से ऊपर क्रम में भारतीय ध्वज के रंग क्या है? तो हरा, नीचे से ऊपर बोला है तो नीचे से हरा, सफेद और केसरिया। बीच में चक्र है जो है, चक्र का रंग क्या है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। और ग्राम पंचायत चुनाव कराने का निर्णय किसके द्वारा लिया जाता है? तो यह निर्णय लिया जाता है राज्य चुनाव आयोग द्वारा।